हेलो एवरीवन, काफ़ी दिनों के बाद आज फिर मैं आपके सामने एक वीडियो लेके आ गई हूँ और जो है गार्डन से रिलेटेड। तो आज चलिए कुछ काम कर लेते हैं अपने गार्डन में। और सर्दियाँ जा रही हैं तो गार्डन में बहुत सारे काम होते हैं जब गर्मी आने वाली होती है, और मार्च और अप्रैल में आप अपने गार्डन में भरपूर काम कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा मौसम होता है पौधों को रिपोर्ट करने का। तो मेरा ये एक गमला टूट गया है, और वैसे तो ये टूट रहा है, वैसे निकल नहीं रहा है इसमें से, इसकी रूट इतनी बाउंड हो गई है तो उन्होंने ये गमला ही तोड़ दिया है। तो अब मैं पहले तो इसकी थोड़ी सी रूट निकाल दूँगी। और एक जो बड़ा गमला जिसमें से मैंने मट्टी निकाली है, इसमें बेल पत्थर जो होती है ना, शिव जी पे जो चढ़ाते हैं पत्र, बेल पत्र, तो वो वाला पेड़ था, वो मैंने निकाल दिया, वो सूख गया है। तो देखो कितनी रूट निकली है इसकी। तो अब इसी मट्टी में मैं थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट मिला दूँगी। ये मैं मार्केट से लेके आई थी और ये बिल्कुल बेकार है, ये बिल्कुल मट्टी ही निकल रही है, इसमें कोई वर्मी कंपोस्ट नहीं है, ये सब पागल बनाते हैं दुकान वाले। तो ये उसी मट्टी में यही मैं थोड़ी सी मिला के और इसको पौधे को जिसकी मैंने जड़ काट दी है, ये पाइम चाइना पाम है, तो ये लगा दूंगी। अगर आपके पास भी कोई इस तरह का पौधा है जिसकी रूट बाउंड हो जाए तो ये मौसम बिल्कुल सही है, उसके लिए आप उसे रिपोर्ट कर सकते हैं। या तो उसकी रूट काट के उसी गमले में लगा दीजिए, लेकिन मेरा गमला टूट गया था तो इसलिए मैं बड़े गमले में लगा रही हूँ इसको। और जो भी पौधे ख़राब हो गए हैं, जो ऐसा लग रहा है कि जिनकी कटिंग ज़रूरी है, उन्हें मैं अभी मैंने जैसे ये पौधा था ज़्यादा लंबा हो गया था तो कटिंग करके छोटे में लगा दिया है। ये चाइना पाम, वो एरिका पाम मैंने लिया था, लगभग डेढ़ महीना हो गया, सर्दी में लिया था बहुत। तो ये मैंने रिपोर्ट नहीं किया था क्योंकि सर्दी में रिपोर्ट करने का मतलब है पौधे को मारना, क्योंकि वो बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए मैंने ये जैसे लिया था डेढ़ महीने से ये ऐसा ही रखा है। अब इसमें एक नई पत्ती आनी स्टार्ट हो गई क्योंकि हल्की सी गर्मी शुरू होगी ना, तो मैंने सोचा चलो इसको भी रिपोर्ट कर देते हैं। और ये बिल्कुल सही मौसम होता है रिपोर्टिंग के लिए। आप किसी भी पौधे की कटिंग करिए, रूट बाउंड हो रही थी उसकी कटिंग करके लगा दीजिए। तो अब मैं इसी काम में लगी हुई हूँ अपने गार्डन में, रोज़ दो चार दो चार गमले करती हूँ। वीडियो नहीं बना रही थी, कारण भी मुझे नहीं पता क्यों नहीं बना रही थी। आज मन किया तो मैं चलो आज बना लेते हैं। तो आज मैंने तीन चार गमले ठीक कर दिए हैं अपने, और ढूंढ रही हूँ कहाँ कहाँ गमले ख़राब हैं। ऐसे ही रोज़ थोड़ा थोड़ा काम चल रहा है क्योंकि सर्दियों में गार्डन इतना ख़राब हो जाता है, बहुत सारे पौधे ठंड से मर जाते हैं। और ये मैंने एक पौधा लिया है गंधराज का, तो अब ये बहुत छोटा है तो इसलिए मैंने छोटे ही गमले में लगाया है। जब बड़ा हो जाएगा, ऐसा लगेगा कि बड़ा गमला मांग रहा है, तो मैं इसको बड़े में शिफ्ट कर दूँगी। और अभी ये दो पौधे लाई थी मैं, इसमें कोलियस लगा हुआ था जो कि सर्दी में सूख गया है। तो अभी मैं एक में तो पत्तियाँ थोड़ी हरी हैं और एक का मैं लगा देती हूँ ये वाला पौधा, स्नेक प्लांट। और स्नेक प्लांट एक ऐसा पौधा है, अगर आप अपने गार्डन में एक बार इसको शामिल कर लेते हैं, ये आपके गार्डन से कभी नहीं जाएगा। इसको ना ज़्यादा खाद चाहिए, ना पानी चाहिए, ना धूप चाहिए। इसको आप जैसे मौसम में रखने, जैसी अवस्था में रखें वैसे ही चल जाता है। बहुत अच्छा पौधा है, ज़रूर से अपने गार्डन में रख दिए और ऑक्सीजन रिच है ये। तो अब मैं ये नीचे लगा हुआ था तो वहाँ ज़्यादा हो रहे थे तो मैंने वहाँ से ला के ये यहाँ लगा दिया है। और इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो लेके आऊँगी प्रॉपर कि आपका, आप इसका एक पौधे से बहुत सारे पौधे कैसे बना सकते हैं। तो ये भी मैंने लगा दिया है। और गार्डन में काम करते वक्त इतना कूड़ा फैल जाता है, देख सकते हैं आप। ये एक गमला टूटा हुआ है और बहुत सारी पन्नियाँ वगैरह, तो पहले सब क्लीन कर देते हैं क्योंकि ऐसा नहीं छोड़ सकते छत पे। अगर बारिश आ गई तो सारी नाली ब्लॉक हो जाएगी, तो मट्टी भी मैं भर के रख दूँगी टब में, नहीं तो पूरी छत पर गंदगी फैल जाती है। और इतने दिन के बाद मैं एक वीडियो लेके आई हूँ, अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना गार्डन से रिलेटेड और भी वीडियो देखने के लिए। और अब मैं कोशिश करूँगी कि कंटिन्यू रखूँ मैं आगे वीडियो, जो भी करूँगी वो आपको दिखाऊँगी। तो देखते रहिए, खुश रहिए, अपने बड़ों का छोटों का ध्यान रखिए। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। सभी को राधे राधे।